नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का sn ki pathshala पर। आज के वीडियो में हम The Proposal नाम का जो प्ले है, जो लिखा गया है Anton Checkhov के द्वारा, उसके क्वेश्चन आंसर की जो सीरीज़ थी जिसमें हम लॉन्ग क्वेश्चन और आंसर को कर रहे थे, वो भी खास करके सबसे इम्पोर्टेंट वाले, उसको कंटिन्यू करेंगे। ये इसकी चार नंबर वीडियो है, यानी कि इसके पहले के वीडियोस को अपलोड कर दिया गया है। आप वीडियो खत्म होने पर या उससे पहले भी चाहे तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लेंगे, वहाँ पर आपको अदर वीडियोस के लिंक मिल जाएंगे। Class 12 की पूरी जानकारी के लिए, मैंने Class 12 का पूरा क्लास करने के लिए आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर के देख सकते हैं, वहाँ Class 12 की Playlist मिलेगी। वहाँ पर हर एक चैप्टर को अच्छे से एक्सप्लेन किया गया है और बहुत ही आसान लैंग्वेज में समझाया गया है ताकि आपको कोई भी समस्या ना हो। फिर भी अगर आपको कोई समस्या होती है किसी जगह तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं उसके बारे में। हम कोशिश करेंगे कि जल्द से जल्द एक नई वीडियो ला करके आपके उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आपको दे सकें। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। यहाँ पर एक लंबा क्वेश्चन, यानी जिसको हम लोग लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन कहते हैं, एल ए क्यू कहते हैं, उसको डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको क्वेश्चन समझाता हूँ, क्योंकि बहुत ज़रूरी होता है क्वेश्चन और आंसर को समझ करके करना, ताकि एग्जाम में इसे अगर बदल भी दिया जाए तो आप इसका आंसर ईजिली कर सको। I hope आपको मेरी बातें समझ में आ रही होंगी। किसी भी डाउट के लिए आप चाहे तो तुरंत मुझसे बात कर सकते हैं कमेंट सेक्शन में। क्वेश्चन क्या है? I have come to you to trouble you with a request. मतलब क्या हुआ कि मैं आपके पास आया हूँ, और पास क्यों आया हूँ ये भी बोल दिया है कि एक अनुरोध लेकर के आया हूँ, एक रिक्वेस्ट लेकर के आया हूँ। इससे क्या करूँगा, आपको परेशान हो, हो सकता है कि आप मतलब परेशान हो जाओगे, आप ट्रबल हो जाओगे। तो पूरा तरह को हिंदी में ये एक स्टेटमेंट दिया गया है। अब इस स्टेटमेंट को उठा करके रख दिएगा प्रपोजल नाम का जो ड्रामा है उससे। प्रपोजल नाम की जो ड्रामा से एक लाइन उठा के दे दी गई और उससे अब क्वेश्चन और आंसर है। थोड़ा ध्यान सुनिएगा। I have come to you to trouble you with a request. मैं आपके पास आया हूँ, एक निवेदन लेकर के आया हूँ आपको परेशान करने के लिए। ये बात अब यहाँ से क्वेश्चन कैसे उठती है ध्यान से देखिएगा, समझ में आपको अच्छे से आ जाएगा। जैसे पहला क्वेश्चन इसमें क्या है वो है कि who says this and to whom, यानी कि ये बात किसने कही और किससे कही, ये बात आपको जानना है। Who says this and to whom का मतलब हो गया कि किसने किससे कही। नॉर्मली ये जब सवाल ऐसे आता है एग्जाम में तो इसके लिए दो नंबर रहते हैं, वन प्लस वन, लेकिन यहाँ पर इसके लिए इसमें ऐसे एक नंबर में तोड़ा गया है। ए, ये एक स्कूल में आया हुआ क्वेश्चन है, चूज़ किया गया और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से एक क्वेश्चन है, तभी मैंने इसको लिया है। <clears throat> तो देखिए यहाँ पर आंसर किसने कहा ये बात, तो ये उस समय की बात है जब प्रपोजल स्टार्ट होता है। lomov Chubukov के घर पर आता है उसके बेटी का हाथ मांगने के लिए। तब जैसे कि मैं आपको यहाँ दिखाता हूँ, एक पिक्चर यहाँ दिख रही होगी आपको, यहाँ पर एक नौजवान एक थोड़ा वयस्क व्यक्ति से बात करते हुआ दिख रहा है आपको कि उससे। तो ये हो गया lomov, इसको मैं lomov बोलता हूँ, ये चुबुकोव। और किसके लिए आया है, तो एक मैरिज को प्रपोजल के लिए आया है उसकी बेटी नतालिया के लिए। तो जो वहाँ जो बूढ़े करके दिख रहे हैं आपको या फिर एजेड दिख रहे हैं, उनकी बेटी है, उसका नाम है नतालिया। पूरा नाम भी मैं आपको अच्छे से बताऊँगा, वो आपको जब चैप्टर समझाऊंगा तब कि lomov का क्या नाम है पूरा। कभी कभी क्वेश्चन उससे भी आ जाता है। <clears throat> तो चलिए क्वेश्चन आपके सामने समझ में आ गया होगा। पहला क्वेश्चन है कि किस, ये बात जो लिखी हुई है, स्टेटमेंट लिखा गया है, किसने, who says this and to whom, किस, कौन कहता है और किससे कहता है। तो in Anton Chekhov's the proposal, यानी कि एंटन चेखव के द्वारा लिखा गया द प्रपोजल जो ड्रामा है उसमें Lomov says this to Chubukov. याद रखिएगा टेंस को बहुत ध्यान में रखने की आवश्यकता है। अगर यहाँ पर सेज रहा है तो यहाँ पर भी आपको ऐसे ही रखना होगा। और किससे कहता है, टू चुबुकोव, तो यहाँ चुबुकोव, चुबुकोव हो गया। चलिए दूसरा क्वेश्चन क्या कहता है, what is the request. Request क्या था, कौन सा ऐसा रिक्वेस्ट लेकर के आया है जिससे परेशान कर सकता था वो उनको। तो देखिए रिक्वेस्ट के बारे में जो आंसर है उसको यहाँ से आगे आपको मैं दिखाता हूँ। <clears throat> दूसरा नंबर यहाँ क्या लिखा हुआ है, ध्यान से पढ़िएगा। लिखा हुआ है कि the request was about Lomov's marriage proposal. अभी चूंकि मैरिज हुई नहीं है तो अबाउट उसकी मैरिज नहीं बोलेंगे, क्या बोलेंगे, प्रपोजल के बारे में था। तो वो रिक्वेस्ट कौन सा लेके आया था, तो द रिक्वेस्ट वाज यानी कि अनुरोध था अबाउट लोमोव्स, यानी कि अबाउट के बारे में, लोमोव्स माने लोमोव के मैरिज प्रपोजल के बारे में। तो रिक्वेस्ट कौन सा था, मैरिज प्रपोजल का रिक्वेस्ट लेकर के आया था। अब क्या बोल रहा है, किसके लिए लेकर आया तो भी बता दिया है, he has come to ask the hand of Chubukov's daughter Natalia for marriage. यानी कि ही जो है, यानी कि लोमोव, इसी को ही कहा गया है, he has come to ask, वह यहाँ आया है, किस लिए आया है, मांगने के लिए, the hand of Chubukov's daughter, यानी चुबुकोव के, यानी इसके डॉटर का हैंड को मांगने। देखिए नॉर्मल भाषा में हाथ मांगने का मतलब होता है शादी के लिए प्रस्ताव रखना। तो नतालिया जो उसकी बेटी है उससे शादी करने के लिए, फॉर मैरिज लिखा है ना, तो फॉर मैरिज मतलब शादी करने के लिए लोमोव इसके घर पर जाता है और वो इसके हाथ को मांगने के लिए जाता है, और यही क्या था, उसका रिक्वेस्ट था। तो आई थिंक आपको ये भी लाइन समझ में आ गई होगी। देखिए अच्छे से याद करिएगा, एग्जाम में बहुत अच्छे से इसका आप आंसर कर पाओगे। इसके बाद अगला क्वेश्चन क्या कहता है वो देखते हैं। <clears throat> What does the person spoken to, यानी कि वह देखिए जब कभी बोला जाए पर्सन स्पोकन टू जब लिख दिया जाए तो इसका मतलब होता है जिस पर्सन से कहा गया, ये स्पीकिंग करने वाला आदमी है, स्पीक करने वाला है, तो ये स्पोकन हो गया जिसको कहा गया। तो जिसको कहा गया गेस अबाउट द रिक्वेस्ट, क्योंकि पहले जो होता है ना लोमोव आता है तो बात, बात को घुराता बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा घुराता है। इस बारे में क्या होता है, जब वो बात को सही तौर पर नहीं कहता है तो ये गेस करता है, लगता है ये मुझसे पैसे मांगने के लिए आया है। तो गेस क्या करता है ये पर्सन, शुरू शुरू में क्वेश्चन भी आता है शॉर्ट में कि पहले इसको क्या लगता है, किस लिए आया है लोमोव उसके घर, वो भी खास करके ऐसे पहनावे में, ड्रेस जैकेट वगैरह पहन करके, ग्लोव्स वगैरह पहन करके इवनिंग के टाइम में, ऐसा क्या कारण है। तो यहाँ देखिए बताया गया है <clears throat> कि द पर्सन स्पोकन टू, यानी कि वह पर्सन जिससे वो बात कही गई है, गेस, वो गेस करता है अबाउट द रिक्वेस्ट, उस रिक्वेस्ट के बारे में, दैट की जो रिक्वेस्ट जो है वो लोमोव हैज़ कम, लोमोव आया है, देखिए कम कैम कम वर्ब का थर्ड फॉर्म ये, Lomov has come to borrow money, कि वो क्या करने आया है, वो गेस क्या करता है, जो चुबुकोव है वो शुरू शुरू में गेस करता है कि वो उससे पैसे मांगने आया है। अब देखते हैं इसके बाद का क्वेश्चन, ध्यान से देखिएगा, आगे चलता हूँ मैं। इसके बाद का और लास्ट क्वेश्चन जिसको डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन भी कहेंगे, देखिए बड़ा है, लिखा हुआ है हाउ डज ही रिएक्ट, वो कैसे रिएक्ट करता है जब सुन लेता है उसकी बात को, प्रपोजल को, एक्चुअल प्रपोजल को, जो एक्चुअल प्रपोजल होता है उसको सुन करके एक्चुअली वो रिक्वे-, जो रिक्वेस्ट करता है, जो रियल रिक्वेस्ट होता है, पैसे मांगने तो आया नहीं है, प्रपोजल के बारे में आया है, मैरिज के लिए हाथ मांगने आया है। जब ये बात जान जाता है तो ये जो है वो रिक-, कैसे रिस्पॉन्स करता है, कैसे रिएक्ट करता है, ये बताया जाएगा। तो देखिए आंसर कैसे लिखा हुआ है।
इसके पहले मैंने एक क्वेश्चन लिखा था, करवाया था, उसमें भी इस आंसर का ये पार्ट था, तो आप वहाँ से भी लर्न कर सकते हैं, लेकिन कोई बात नहीं है, फिर सुन लीजिए। हियरिंग द मैरिज प्रपोजल, यानी कि मैरिज प्रपोजल को जब सुन लिया, उसको सुन लेने के बाद, तो hearing the marriage proposal, marriage proposal को सुनने के बाद फ्रॉम लोमोव, लोमोव से चुबुकोव बिकम, बिकेम, चुबुकोव हो जाता है एक्सट्रीमली ग्लैड, बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है। अगर प्रेजेंट में होगी तो इसे बिकम कर लीजिएगा, ठीक है। Chubukov become extremely glad. He told Lomov, वो लोमोव से कहता है that he always loved him, कि वो उससे हमेशा से ही ऐसे प्यार करता था, लाइक हिज ऑन सन, अपने बेटे की तरह। ही प्रेड टू गॉड, उसने भगवान से प्रार्थना किया, फॉर देयर फ्यूचर, उनके भविष्य के लिए। ही वाज सो ओवरजॉयड, वो बहुत ज़्यादा खुश हो गया था, that he behaved in an idiotic way. Idiotic way का मतलब होता है बहुत ही मूर्खतापूर्ण व्यवहार करने लगा। क्यों? जब वो बात सुन लिया तब, जब वो बात जान गया कि <clears throat> जो ये है कि मेरा बेटा बेटी से शादी करने आया है, ये बात पूरा जानने के बाद बहुत खुश हो गया। जब खुश हो गया तो एक मूर्ख की तरह बर्ताव करने लगा। और लास्ट में at last he went to call his daughter, अपने बेटी को बुलाने के लिए चला गया, to inform the good news, इस गुड न्यूज़ को बताने के लिए। आई होप आपको ये समझ में आ चुका होगा। बहुत ही अच्छे से क्वेश्चन को डिज़ाइन किया हूँ और आसान लैंग्वेज में डिज़ाइन किया हूँ ताकि आप अच्छे से इसको समझ पाओ। तो यहाँ पर मैंने क्या बताया कि इसके घर पर आया है लोमोव, चुबुकोव के घर पर, और उसकी बेटी का हाथ मांगने आया है। उसके बाद जो हाथ मांगने आया है तो पहले इसको जो चुबुकोव होता है उसको ये बात पता नहीं होती है। जब पता नहीं होती तो ये गेस करता है कि वो उससे पैसे मांगने आया है। लेकिन जब उसे पता चल जाता है ये बात कि एक्चुअल प्रपोजल क्या है या एक्चुअल रिक्वेस्ट क्या है, तो वो बहुत खुश हो जाता है और पागल पागलों की तरह करने लगता है। मतलब बहुत ज़्यादा खुश होने का वजह से क्या होता है, उसको उसका एक सपना जो है अपनी बेटी का शादी करने का वो साकार होता हुआ दिखता है, तो बहुत खुश हो जाता है, एक मूर्ख तरह व्यवहार करने लगता है, बेटी को बुलाने चला जाता है, भगवान को धन्यवाद देता है और उसे कहता है कि मैं तुमको शुरू से ही बहुत अच्छा मानता हूँ, अपने बेटे की तरह मानता हूँ, एटसेट्रा एटसेट्रा। आई थिंक आपको ये कहानी भी क्लियर हो गई होगी। देखिए इन क्वेश्चन में मैं खाली क्वेश्चन आंसर नहीं करवा रहा हूँ, मैं इस कहानी को अच्छे से समझाने की कोशिश कर रहा हूँ ताकि आप कभी भी आंसर लिखना हो तो अपने मन से भी आंसर को लिख पाओ, ठीक है। आई होप आपने एंजॉय किया होगा। कोई भी डाउट रह जाता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के पूछ लीजिएगा मुझसे, मैं बता दूंगा वहाँ पर। आज के लिए इतना ही रखते हैं, जल्द ही इसका अगला पार्ट मैं लेके आऊँगा और धीरे धीरे ऐसे ही करते हुए सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और आंसर को कंप्लीट करा दूंगा आपको। Thank you so much for watching this video. अगर पसंद आया हो तो लाइक करिएगा वीडियो को।